दोस्तों नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ कि आप अपनी बक्रियों पर लगे वे जू चीन्चड को केसे दूर कर सकते हैं केसे उनसे छुटकारा पा सकते हैं उसके लिए आपको घरिलू दवा कौन सी इस्तिमाल करनी चाहिए देखिए एक जांची पर की दवा जो की तीन घरिलू कंटेंट से मिलकर के बनी हुई है उसके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ उसे आप इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे इस्तिमाल करने से पहले एक जगे लगा करके आप चेक करने किसी परकार का कोई रियक्शन एलर्जी कंटिशन नहीं होती है तब आप पूरी अपनी बकरी के उपर इस्तिमाल कर सकते हैं जहां जहां जू चिंचर लगे हुए हैं वहां हलाकि यह जो दवा है पूर्ण रूप से देशी है और ज़्यादा कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है आप आराम से इस्तिमाल कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है उसके लिए हमें तीन चीजों की जरुरत होगी नमबर वन चीज जो है वो है फ्रेंड्स नीम का तेल नमबर वन पर आपको क्या चाहिए नमबर वन पर चाहिए आपको नीम का तेल नीम का तेल मार्केट में मिलता है 100 ml की एक बोटल आती है प्लास्टिक बोटल जो नजदी की किराना इस्टोर या मेडिकल इस्टोर पर इजिली मिल जाएगी इस नीम के तेल को सीधा आप लेकर के और यूज कर सकते हैं उसके साथ आपको मिलाना है आरती कपूर दूसरी जो चीज यानि जो टोटल तीन चीजे में आपको बताने जा रहा हूँ उसमें से जो दूसरी चीजे है वो है आरती कपूर जो की 10 ग्राम आरती कपूर हमें 100 एमल नीम के तेल में कूट पीस करके मिलाना है यानि इस आरती कपूर को हमें अच्छी तरीके से कूट लेना है और कूट करके और फिर उस तेल में नीम के तेल में मिक्स कर देना है इसके बाद तीसरी जो चीज आती है फ्रैंड्स वो है अपने वाला साधारन नमक यानि काला सेंदा नहीं हमें साधार नमक लेना है मात्र पांस ग्राम लेना है तो इन तीनों चीजों को अगर गाड़ा हो जाता है सोलिशन तो आप सरसो का तेल साथ में मिला सकते हैं नारियल का तेल आप साथ में मिला सकते हैं लेकिन इन तीनों को इसी रेशियों में आपको लेना है 100 ml नीम का तेल लिया और आरती कपूर हमने 10 ग्राम लिये जो टिक्या आती है और साधारा नमक 5 ग्राम लिया इन सभी को यानि इन दोनों को कूट करके पीस करके अच्छी तरीके से बारिक करके नेम के तेल के साथ मिला देना है और जहां जहां जूँ चिंचर लगे हुए हैं हमारी बकरी को परिशान कर रहे हैं वहां इसे एपलाई करें जूँ चिंचर से बिलकुल छुटकारा मिल जाएगा